काफ़ी देर से कोई दरवाज़ा खटखटा रहा था। वरुण की नींद जैसे ही टूटी, वो तुरंत दरवाजे की तरफ़ बढ़ा।
अरे, ये इतनी ठंड में सुबह सुबह कौन आ गया?
और दरवाज़ा खोलते ही कपकपा देने वाली ठंड से ठिठुरती हुई रामप्यारी अंदर आई। ओहो, बड़ी ठंड है बेटा, और इतनी देर क्यों लगा दी दरवाज़ा खोलने में?
मैं सो रहा था आंटी जी।
अरे, इतनी देर तक बेटा, टाइम तो देखो।
ओह शिट, नौ बज गए।
<laughs> ऑफ़िस नहीं जाना क्या बेटा?
जाना है ना? अच्छा हुआ आंटी, जो आपने गेट बजा दिया।
ठंड भी बहुत है, सोचा जल्दी से काम करके थोड़ा आराम कर लूँगी मैं भी। वरुण तुरंत नहाने चला गया और रामप्यारी रोज की तरह काम में लग गई। रसोई घर रोज की तरह के शोर में डूब गया। कुकर की सीटी, बर्तन धोने की आवाज़, पराठे सेकने का धुआँ और इन सब के बीच अपने काम में मशगूल राम प्यारी जो कि पिछले तीन महीने से वरुण के घर में काम कर रही थी।
आंटी, जल्दी से नाश्ता लगा दो, आज बहुत लेट हो गया मैं।
हाँ बेटा, सब तैयार है। राम प्यारी ने नाश्ता लगा दिया और वरुण नाश्ता करते हुए बात भी कर रहा था।
आंटी अच्छा हुआ जो आप मिल गई मुझे, वरना आजकल अच्छे लोग कहाँ मिलते हैं।
हाँ बेटा, आप जैसे अच्छे मालिक भी कहाँ मिलते हैं।
पूरा घर आपकी ही ज़िम्मेदारी पर है, कपड़े धोने से लेकर घर की साफ़ सफ़ाई तक, खाना पकाने से लेकर घर का पूरा रख रखाव सब करती हैं आप।
हाँ बेटा, ये तो मेरा काम है। आज रामप्यारी के चेहरे पर कुछ नया था। काफ़ी सोच विचार के बाद वरुण ने पूछ ही लिया।
क्या बात है आंटी जी, आज आप बाकी दिनों के मुकाबले कुछ ज़्यादा ही खुश नज़र आ रही हैं। मुझे भी तो बताओ क्या खुशखबरी है।
<laughs> आज मेरी बेटी का बारहवीं का रिज़ल्ट आने वाला है, बस उस वजह से इतनी खुश हूँ।
अच्छा, लग रहा है आपको पूरा भरोसा है कि रिज़ल्ट अच्छा ही आएगा।
हाँ बेटा, बिल्कुल।
अच्छा, फिर मुझे भी बताना।
ठीक है।
अब मैं चलता हूँ।
तो रामप्यारी काम पर लग गई। अगले दिन रविवार था और रामप्यारी काम पर नहीं आई।
आज तो साढ़े दस हो गए हैं, आंटी आई नहीं है अभी तक।
वरुण ने फ़ोन किया लेकिन फ़ोन बंद था। वरुण मन ही मन सोच रहा था कि आज रामप्यारी क्यों नहीं आई। किसी ने दरवाज़ा खटखटाया।
लगता है आंटी आ गई हैं।
वरुण दरवाज़ा खोलने गया, वहाँ एक लड़की खड़ी थी। आप वरुण भैया है ना? मेरा नाम लक्ष्मी है।
हाँ, पर तुम कौन हो?
माँ ने भेजा है, वो आज माँ को बुखार है, वो नहीं आ पाएँगी तो मैं आपके लिए नाश्ता लगा देती हूँ। आप तैयार हो जाइए भैया।
अच्छा हाँ, कल तुम्हारा रिज़ल्ट आया है ना, क्या रहा?
हाँ भैया, अस्सी प्रतिशत अंक आए हैं।
अरे वाह, बहुत इंटेलिजेंट हो तुम तो, ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर आगे क्या करने की सोची है?
वरुण के इस सवाल से उसके चेहरे की हँसी अचानक गायब हो गई, लेकिन उसने खुद को संभाला। आगे भी पढ़ना चाहती हूँ, पर अभी ये मुमकिन नहीं है।
इतना कहते ही लक्ष्मी की आँखों से आँसू बह निकले, लेकिन उसने तुरंत ही उन्हें पोंछा और वरुण के लिए नाश्ता लगाकर घर चली गई। अगले दिन रामप्यारी फिर काम पर आई और आते ही अपने ही अंदाज में कुछ कहती हुई फैले हुए घर को समेटने लगी। कल काम तो ठीक से कर दिया था ना उसने, कोई कमी रह गई हो तो बता दो बेटा।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा।
आंटी जी, आपकी लड़की तो बहुत अच्छे नंबर लाई है, आगे कहाँ एडमिशन दिला रही है लक्ष्मी को?
ये सुनते ही झाड़ू लगाते हुए रामप्यारी नीचे ही बैठ गई और कुछ देर के लिए शांत ही बैठी रही। उसने एक लंबी सांस भरी। मन तो है कि आगे पढ़ाऊं, लेकिन आगे की पढ़ाई का खर्च उठा पाना मुश्किल है। लक्ष्मी के लिए क्या क्या सपने सजाए थे, लेकिन हालातों से मजबूर हूँ बेटा।
लेकिन आंटी वो बहुत होशियार है। मैंने लक्ष्मी के अंदर पढ़ने की प्रबल इच्छा देखी है और मुझे लगता है कि अगर उसे पढ़ाया जाए तो वो बहुत आगे निकल सकती है।
नहीं बेटा, मैं अकेली इतना सब कैसे करूँगी? लक्ष्मी की शादी के लिए भी तो पैसे जोड़ने हैं।
आप चाहें तो मैं मदद कर सकता हूँ।
नहीं बेटा, जितनी चादर हो उतने ही पाँव पसारने चाहिए। राम प्यारी बड़े ही गौर से वरुण की तरफ़ देखने लगी, फिर मन ही मन कुछ सोचने लगी और फिर अपने काम में व्यस्त हो गई। वरुण को बुरा लग रहा था, शायद उसने पैसों वाली बात बोलकर राम प्यारी के स्वाभिमान को ठेस पहुंचाई थी।
माफ़ करना आंटी जी, शायद मैंने आपकी दुखती रग पर हाथ रख दिया।
नहीं नहीं, कोई बात नहीं बेटा। फिर माहौल को कुछ शांत करने के लिए वरुण यहाँ वहाँ देखने लगा और तभी उसकी नज़र राम प्यारी के स्वेटर पर पड़ी।
आपकी स्वेटर तो बहुत अच्छी है, कहाँ से खरीदी है?
<laughs> ये ये मैं खुद ही स्वेटर बुनती हूँ, ये स्वेटर मैंने ही बनाई है, अच्छी लगती है सबको।
वाह आंटी जी, बहुत टैलेंट है आप में तो।
ये सुनकर वरुण के मन में एक विचार आया, क्यों ना रामप्यारी आंटी के इस टैलेंट को उनकी शक्ति बना दिया जाए।
अच्छा फिर तो आप सिलाई बुनाई का काम भी कर लेती होंगी।
हाँ बेटा, बहुत अच्छे से आता है, करती भी थी पहले मैं, मेरे पास खुद की मशीन नहीं थी, लोगों के यहाँ जा जाकर करने में परेशानी होती थी।
अच्छा।
अब वरुण का दिमाग चलने लगा, उसे किसी भी तरह से रामप्यारी और लक्ष्मी की मदद करनी थी।
अच्छा आंटी जी, अब मैं ऑफ़िस चलता हूँ।
ठीक है बेटा। उसने ये विचार अपने बाकी दोस्तों को बताया तो सभी दोस्त जितना हो सके उतनी मदद करने के लिए तैयार हो गए। उसी दिन रात में वरुण और उसके कुछ दोस्त सिलाई मशीन और सिलाई के लिए जरूरी सामान लेकर वरुण के घर आ गए। अगले दिन रोज की तरह रामप्यारी काम पर आई।
आंटी जी, रात को सोते हुए ख्याल आ रहा था कि सिलाई मशीन तो मेरे घर पर भी पड़ी है तो आप चाहें तो उसका इस्तेमाल कर सकती हैं।
क्या कहा? मैंने तो कभी नहीं देखी इस घर में कोई भी सिलाई मशीन।
अच्छा आपने ध्यान नहीं दिया होगा आंटी जी, मैं दिखाता हूँ आपको, आइए।
तो वरुण रामप्यारी को एक कमरे की तरफ़ ले जाता है, जहाँ सिलाई मशीन एक कपड़े से ढकी हुई रखी थी।
ये देखिए, यहाँ रखी है।
लेकिन मैंने तो कभी नहीं देखा इसे, यहाँ तो कुछ भी नहीं था।
यही थी आंटी जी, आपने ध्यान नहीं दिया होगा।
अच्छा बेटे,
हाँ आप चाहें तो मेरे घर में भी ये काम शुरू कर सकती हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन बेटा ये तो तुम्हारा घर है ना?
लेकिन आंटी जी, घर संभाला तो आप ही ने है और मुझे आप पर पूरा भरोसा है।
बेटा, ये सब, और मैं तो औरत हूँ बस।
औरत हो तो क्या हुआ, खुद पर भरोसा रखिए, लक्ष्मी का सोचिए। क्या आप चाहती हैं कि वो भी लोगों के घरों में झाड़ू पोंछा करे?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं बेटा।
और आंटी जी, मैं आप पर कोई एहसान नहीं कर रहा हूँ, आप अपनी मेहनत से ही कमाएंगी और मुझे बहुत खुशी होगी।
तो इस तरह से आखिर रामप्यारी काम करने के लिए मान गई थी। लेकिन बेटा, किसी को कोई खैर खबर ही नहीं है कि मैं काम करती हूँ। कौन आएगा मेरे पास सिलाई करवाने?
आप चिंता मत कीजिए, मैं उसका भी इंतजाम कर लूंगा।
लेकिन वो कैसे?
बस अब आप देखते जाइए, दुनिया में अच्छे लोग भी बहुत हैं।
हाँ बेटा, वो तो मैं तुम्हें देखकर समझ ही गई थी। तो उसी दिन सुबह दो औरतें वरुण के घर पहुंचती हैं।
आंटी जी, ये देखिए, आपकी दो ग्राहक आ गई हैं।
हाँ बिल्कुल सही कहा। लेकिन बेटा, ये कौन है?
ये मेरे दोस्तों की मम्मी है।
हाँ राम प्यारी, अब तुम हमारे लिए ये सूट सिल दो। हाँ हाँ जरूर। तो राम प्यारी उनका नाप लेती है और इस तरह से धीरे धीरे दो से चार और चार से आठ ग्राहक बन गए और दिन ब दिन ग्राहक बढ़ते ही गए।
आंटी जी, सच में आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं। मेरे दोस्तों की मम्मी ने बताया था कि आपने बहुत अच्छे सूट सिल कर दिए हैं।
सच में बेटा, मैं बहुत खुश हूँ, ये सब तुम्हारी वजह से हो रहा है।
नहीं आंटी, आपकी मेहनत है ये, बस आपको सही रास्ता नहीं मिल रहा था।
हाँ बेटा, तुमने मेरे लिए रास्ता खोल दिया, ये एहसान मैं पूरी जिंदगी नहीं चुका पाऊंगी।
नहीं नहीं, कोई ऐसा नहीं है, बस आप अब लक्ष्मी को आगे बढ़ा लेना, वो जरूर कुछ बन जाएगी।
अब राम प्यारी वरुण के घर का काम भी करती थी और साथ में सिलाई का काम भी उसी के घर में करती थी। दिन ब दिन उसके काम में तरक्की हो रही थी। अपनी पहली कमाई से राम प्यारी ने और सामान खरीदा और सिलाई बुनाई के काम को अपना पेशा बना लिया। अपनी लगन, मेहनत और विश्वास के बल पर राम प्यारी ने अपनी बेटी को पढ़ाया और फैशन डिजाइनर बनाया। राम प्यारी जैसी महिलाएं हमें प्रेरणा देती हैं कि घोर अंधकार में भी रोशनी की जा सकती है। समय कितना भी विषम हो, खुद पर विश्वास करने से हमें सफलता अवश्य हाथ लगती है। वरुण जैसे लोग समाज के सभी लोगों को प्रेरणा देते हैं कि एक दूसरे की मदद करके हम दूसरों के जीवन में उजाला ला सकते हैं। Thanks for watching.
आज रागिनी का एमबीए का आखिरी पेपर हो गया है। हाँ तो? तो क्या अब कल ही लड़के वाले देखने आ रहे हैं? क्या इतनी जल्दी? पर किसने बताया है ये रिश्ता? तेरे मामा जी ने ये रिश्ता बताया है। उन्होंने बताया था कि परिवार में सभी का स्वभाव बहुत ही अच्छा है, सभी लोग पढ़े लिखे हैं।
लड़के का नाम है प्रवीण, डॉक्टर है और लड़के में कोई ऐब नहीं है। और सबसे बड़ी बात, लड़के की माँ बहुत ही सीधी है, दो भाई और एक बहन है।
एक भाई और एक बहन की शादी हो गई है। ये प्रवीण ही है सबसे छोटा, किसी चीज की कोई कमी नहीं है।
सबसे बड़ी बात है कि देखा भाला घर है, जान पहचान है, सभी को लग रहा है कि ये रिश्ता हो जाना चाहिए।
ओहो, बस अब इतनी तारीफ तो आपने कभी मेरी भी नहीं की।
<laughs> हाँ सही कहती हो।
अब कल की सारी तैयारी कर लेना। दूसरे दिन जब लड़के वाले रागिनी को देखने आए तो जैसे ही वे लोग कार से उतरने लगे तो घर के लोग उनका स्वागत करने के लिए कार की तरफ जाने लगते हैं।
अरे लड़के की माँ और भाभी के सिर पर पल्लू है, तुम भी सिर ढक लो।
पर हमारे यहाँ तो ये रिवाज ही नहीं है, मैं क्यों ढक लूं?
कोई बात नहीं, कारण बाद में बताऊँगा, जल्दी से ढक लो अभी।
रागिनी की मम्मी कभी भी सिर पर पल्लू नहीं लेती थी। वैसे भी आजकल कौन लेता है सिर पर पल्लू? लेकिन उन्होंने सोचा कि लड़के वाले ये ना समझें कि लड़की की माँ के सिर पर पल्लू नहीं है, ये तो ज्यादा ही मॉडर्न है, इसलिए उन्होंने सिर पर पल्लू लेने में ही भलाई समझी। रागिनी तो बहुत ही सुंदर सुशील लग रही है, नापसंद करने का कोई सवाल ही नहीं है। ये तो बहुत अच्छी बात कही आपने। और इसके साथ चटमंगनी और पट शादी भी हो गई। रागिनी, जरा ध्यान से रहना इस घर में, सिर से पल्लू नहीं हटना चाहिए। <laughs> हाँ भाभी जी, वो तो इस घर में आते ही मैं समझ गई थी। <laughs> लेकिन सब लोग बहुत अच्छे हैं यहाँ, सात साल हो गए मुझे। अच्छा, लेकिन भाभी जी मैंने तो शादी से पहले कभी सूट भी नहीं पहने, अब ये सिर ढककर कैसे रखूंगी? चिंता मत करो, धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी। हर वक्त ही सिर ढकना रहता है क्या? नहीं नहीं, बस जब। और तभी रागिनी की सास भी उनके पास आ जाती है। नहीं बेटा, हर वक्त नहीं ढक कर रखना है, बस जब घर में कोई आदमी हो तो सिर ढक लेना है। मम्मी जी, मतलब प्रवीण के सामने भी सिर ढक कर रखूं? <laughs> नहीं, लेकिन अपने जेठ और ससुर के सामने तो ढकना ही है। बड़ा मुश्किल काम है ये तो। लेकिन सालों से यही रिवाज चल रहा है। अब मुझे ही देख ले बेटा, प्रवीण के पापा को पसंद नहीं है, सिर पर पल्लू नहीं होता तो चिढ़ जाते हैं। हाँ रागिनी, पापा जी नाराज हो जाते हैं। ठीक है, मैं ध्यान रखूंगी। तो रागिनी अब इस चीज की आदत डाल रही थी। रसोई में काम करते वक्त या घर में यहाँ वहाँ जाते वक्त अगर घर में कोई भी आदमी होता तो रागिनी जल्दी से सिर पर पल्लू ले लेती, लेकिन पल्लू बार बार नीचे गिर जाता था और तभी उसके ससुर के खांसने की आवाज आती। ये ससुर जी जो खांस रहे हैं ना बार बार, ये इशारा है कि पल्लू सेट कर लो। <laughs> अच्छा, वही मैं सोचूं पापा जी खांसी क्यों करते रहते हैं। खांसी नहीं, सिग्नल।
तो उस दिन दोपहर में घर में कोई आदमी नहीं था। रागिनी कानों में हेडफोन लगाकर गाने सुन रही थी। उसका ध्यान फोन में ही था। तभी उसके ससुर आ गए। रागिनी सिर ढक लो, पापा जी आ गए। रागिनी? ससुर जी बार बार खांसी कर रहे थे, लेकिन रागिनी को तो कुछ सुना ही नहीं। तभी कल्पना उठकर रागिनी के पास गई और उसके सिर पर पल्लू कर दिया। ओह, मुझे तो पता ही नहीं लगा, सॉरी। ये लड़की मुझे गालियां पड़वाएगी। लेकिन सास हैरान थी कि रागिनी से उसके ससुर बिल्कुल नाराज नहीं हुए और ना ही किसी से कोई शिकायत की। क्या करूं, आज तो मेरे सिर पर तो पल्लू टिक ही नहीं रहा। ऐसा करती हूँ, सेफ्टी पिन लगा लेती हूँ। तभी रागिनी सेफ्टी पिन लगा लेती है और सुबह नाश्ता बनाते वक्त अचानक से उसके ससुर रसोई में खांसी करते हुए आते हैं और रागिनी अपने सिर पर पल्लू लेने लगती है, लेकिन सेफ्टी पिन अड़ जाने से उसका पल्लू ही फट जाता है और ससुर जी जल्दी से बाहर चले जाते हैं। अरे ये क्या, सेफ्टी पिन क्यों लगा ली? इससे तो साड़ी फटनी ही थी। तो और क्या करती भाभी, आज सिर पर पल्लू टिक ही नहीं रहा था, ये कपड़ा ही ऐसा है। तुम प्रैक्टिस करती रहा करो बार बार पल्लू सिर पर रखने की, मैं भी यही करती थी। अब ये प्रैक्टिस कौन करता है भाभी? अब इस घर में तो करनी ही पड़ेगी। तो एक दिन रागिनी ने इस बारे में अपने पति परवीन से बात करने की सोची। क्या है प्रवीण, तुम्हारे घर में सब पुराने रिवाजों के हैं।
अब क्या हो गया? कितने तो ओपन माइंडेड है सब। किसी ने कुछ कहा क्या?
नहीं नहीं, कहा तो नहीं, बस वो सिर ढकना होता है ना बार बार, मैं तो परेशान हो गई हूँ।
यार अब इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, मम्मी भी तो ढक्का रखती हैं।
तो मम्मी भी कौन सा खुश है इससे, वो भी तो परेशान ही है, कभी हाथ फ्री हो ना हो, ना ही ढक सके।
ये तुम लेडीज का आपसी मामला है, मुझे इन सब बातों से दूर रखो। वैसे भी तुम खुद पढ़ी लिखी हो, मुझे पूरा विश्वास है कि समस्या का समाधान तुम खुद निकाल लोगी।
ठीक है, सोचती हूँ मैं कुछ।
हाँ हाँ सोचो, अब तुम भी इस घर की सदस्य हो, अच्छा ही सोचोगी।
ठीक है। फिर थोड़ी गर्मियों के दिन शुरू हो गए और रागिनी ने देखा कि घर के सभी मर्द घर में घुटनों के ऊपर के छोटे छोटे शॉर्ट्स पहनकर रखते थे। ऐसे में ससुर जी और जेठ जी के सामने जाने में उसे बहुत शर्म महसूस होती। भाभी, ये घर के आदमी तो बिल्कुल छोटे छोटे शॉर्ट्स में है, ये क्यों नहीं ढक कर रखते सब? <laughs> अब ये बात इनको कौन कहे, आदमी है, इन्हें काहे की शर्म। पर मुझे तो शर्म आती है ना जेठ जी से और ससुर जी से। हाँ तो फिर तुम एक बार बात करके देख लो। ऐसे कैसे बात करूं, ऐसे तो मैं भी थोड़ी संस्कारी हूँ। <laughs> तो एक दिन रागिनी पकौड़े का घोल बना रही थी और उसके हाथ बेसन से भरे हुए थे। तभी रसोई में ससुर जी खांसी करते हुए आए, लेकिन रागिनी के हाथ बेसन से भरे होने से उसने अपने सिर पर पल्लू नहीं लिया। उसकी सास रागिनी पर गुस्सा हो गई। ये क्या बहू, बड़े बुजुर्गों का कुछ मान सम्मान है या नहीं? तुमने सिर पर पल्लू क्यों नहीं लिया? मम्मी जी, मेरे हाथ बेसन से भरे हुए थे तो मैं सिर पर पल्लू कैसे लेती? जब तक मैं हाथ धोती तब तक तो पापा जी चले भी जाते। अरे तो ये सिर पर पल्लू लेने का एक्शन तो कर सकती थी, उन्हें ये तो लगता कि बहू सिर पर पल्लू ले रही है, ये बड़ों का सम्मान होता है, आखिर शर्म औरत का गहना है। अब रागिनी की सहन शक्ति जवाब दे गई। उसने सोचा यही मौका है सब बोलने का।
मम्मी जी, माना कि शर्म औरत का गहना है, लेकिन घर के मर्दों को भी तो देखिए, ये भी तो कितने बेशर्म हैं। रागिनी, ये सब तुम क्या बोल रही हो? मम्मी जी, क्या आपको बार बार सिर ढकने में परेशानी नहीं होती क्या? हाँ होती है, लेकिन मुझे तो इतने सालों से आदत पड़ गई है। तो आप मेरी बात ध्यान से सुनिए, मैं घर में माहौल खराब नहीं करना चाहती, लेकिन हमारे घर के आदमी भी तो कैसे छोटे छोटे शॉर्ट्स में बैठे रहते हैं, मुझे भी तो उनसे शर्म आती है। अरे ये कैसी बातें कर रही है बहू, आदमी है वो। तो क्या हुआ मम्मी जी, पहले घर के सभी आदमियों से कहिए कम से कम घुटनों के नीचे वाले शॉर्ट्स पहने, तभी मैं सर ढक कर रखूँगी। चल मैं कह देती हूँ, बाद में जो होगा उसकी जिम्मेदार मैं नहीं होंगी। बता, कहूँ कि नहीं? कह दीजिए। रागिनी के ऐसा कहने पर सास को बहुत बुरा लगा, वो हॉल में चली गई। आओ तो सब यहाँ, सब कोई सुनो तो सही, रागिनी क्या कह रही है।
हाँ क्या हुआ? क्या कह रही है रागिनी?
रागिनी मन ही मन बहुत डर रही थी कि न जाने उसकी इस बात का क्या मतलब निकाला जाएगा। कहीं प्रवीण मुझसे नाराज हो गया तो? सब कुछ अच्छा तो चल रहा था, सिर्फ पल्लू ही तो लेना था, ये मैंने क्या कर दिया? वहीं बाहर सास ने सबके सामने सारी बात बता दी थी। रागिनी इधर आओ, तेरे ससुर जी बुला रहे हैं। डर के मारे उसके हाथ पैर कांपने लगे। परिवार के सभी सदस्य उसे ही घूर रहे थे।
रागिनी बेटा, ये क्या किया?
सॉरी पापा जी।
<laughs> नहीं बेटा, सच में ये आज क्या कर दिया तुमने?
मतलब आप हंस क्यों रहे हैं?
तुमने आज हमारी आँखें खोल दी। हम लोगों ने इस दृष्टिकोण से कभी सोचा ही नहीं कि हमारे इस तरह के कपड़े पहनने से बहू को शर्म महसूस होती होगी। कोई बात नहीं।
ये क्या हो रहा है आज इस घर में? कोई सपना देख रही हूँ क्या?
नहीं भाग्यवान, देर आए दुरुस्त आए। सुन लो सभी लोग, आज से घर में कोई भी मर्द घुटनों के ऊपर वाले शॉर्ट्स नहीं पहनेगा और दोनों बहुओं को सिर पर पल्लू लेने की कोई ज़रूरत नहीं है।
क्या सच में?
हाँ, मैंने आज तक कभी इस ओर ध्यान ही नहीं दिया था कि बड़ी बहू को सात सालों से सिर पर पल्लू रखकर काम करने में कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा होगा। मैं गलत था। वाह पापा जी, आपने तो कमाल ही कर दिया। आज तो आपका बिल्कुल नया रूप देखने को मिला है।
तभी कल्पना भी खुश होकर जल्दी से अपने सिर का पल्लू हटा देती है, मानो न जाने उसे क्या ही मिल गया। हाँ पापा जी, थैंक यू.
अरे तू ही सयानी होती तो मेरी आँखें सात साल पहले ही खोल देती।
अरे अब मैंने क्या किया है? <laughs> और ये सुनकर सब लोग हंसने लग जाते हैं। थैंक्स फॉर वॉच. परेशान हो गई हूँ मैं, मन तो करता है घर ही छोड़कर चली जाऊं। सुना तुमने कपिल, ये लड़की क्या कह रही है?
मैं तो आज ही आया हूँ आपसे मिलने और आज ही दोनों में झगड़ा हो गया।
ये सब इनकी वजह से ही हुआ है।
अलीशा शांत हो जाओ।
बस बहुत हो गया, आज तो मुझे सब बोलना ही पड़ेगा।
नहीं नहीं, रहने दो, कुछ नहीं कहना।
आज तो अलीशा को सुनना ही पड़ेगा। इसी के लिए मैं इतना बड़ा आलीशान घर छोड़ के आई, ऐशो आराम छोड़े। अच्छा और वो कैसे? सच में मेरे लिए छोड़ दिया? मैं कुछ समझी नहीं। यहाँ सुकून है, शांति है, और सबसे बड़ी बात यह है कि तुम मेरे साथ हो। मेरा गर्व, मेरा मान, मेरा अभिमान हो तुम। हम्म ठीक है, सॉरी। आज बताओ मुझे सारी बात, जो भी है। आप हर बार यही कहती हैं।
हाँ, क्योंकि सच कभी नहीं बदलता।
मैं भी जानना चाहती हूँ, क्या हुआ था? मेरे माँ बाप के पास बहुत पैसे थे। मेरी डॉक्टर बनने की इच्छा थी, लेकिन माँ बाप के लिए मुझे अपनी पढ़ाई की कुर्बानी देनी पड़ी थी। लड़की के पीछे इतना खर्चा मेरे माँ बाप को मंजूर नहीं था। अच्छा तो ऐसे भी लोग होते हैं क्या? बिल्कुल होते हैं। तुम क्या जानो, तुम तो बहुत पढ़ लिख कर बड़े ओहदे पर हो। मैंने तुम्हें ऐसे माहौल में रखा, तुम ये समझती नहीं। ठीक है, मैं आज सब सुन रही हूँ। शुरू से बताओ मुझे सब कुछ। हम्म ठीक है। पच्चीस साल पहले की बात है। सीता रसोई में खाने के लिए कुछ बना रही थी।
कब इस सीता की शादी होगी और मेरे सिर से बोझ हल्का होगा।
पहले ही बेटा हो जाता तो इस अभागिन को पैदा ही नहीं होना पड़ता।
समाज में इतनी इज़्ज़त है कि इसकी गर्भ में हत्या भी नहीं करवा पाए। अब ये सब बातें क्यों कर रहे हैं? दीदी तो कितनी अच्छी हैं, सब काम में माहिर हैं। चुप कर।
सीता लड़की थी, इसलिए उसे कोई पसंद नहीं करता था, बस उसके छोटे भाई के अलावा। एक दिन कपिल और सीता आपस में बातें कर रहे थे।
अपने मम्मी पापा कितने पुराने विचारों के हैं ना?
हाँ, पर मैं तो कुछ बोल भी नहीं सकती, लड़की जो हूँ।
आज मुझे गाना सिखाने के लिए घर में गुरुजी आएँगे, आप भी सीख लेना चाहो तो।
नहीं नहीं, मम्मी पापा मार डालेंगे। उस दिन घर में सीता और कपिल ही थे। उनके मम्मी पापा किसी काम से बाहर गए थे तो थोड़ी देर में गुरुजी आए।
बेटी, तुम भी एक बार गाना गाओ। हाँ दीदी, गाओ ना, मुझे भी देखना है कि तुम्हारी आवाज़ कैसी है।
सीता उनके पास बैठ गई और एक गाना गुनगुनाया। दोनों ने बहुत तारीफ़ की। ब्रजेश और बबीता के घर लौटने पर गुरुजी से मिलना हुआ।
आपके घर में तो माँ सरस्वती की कृपा है। कितनी अच्छी आवाज़ है आपकी बेटी की। उसको गाना सिखाइए, वो एक दिन बहुत अच्छी गायिका बनेगी। ज़रूर।
गुरुजी के जाने के बाद ब्रजेश सीता के कमरे में गया और बेल्ट से उसे पीटने लग गया। सीता चीख रही थी, चिल्ला रही थी। आ, नहीं पापा, मत मारो, गलती हो गई पापा, नहीं।
बोल, आज के बाद गाएगी गाना।
नहीं नहीं, कभी नहीं गाऊँगी। अब बस भी कीजिए, इतनी मार बहुत है इसके लिए।
कितने बुरे हैं आप लोग, दीदी की क्या हालत कर दी है।
तू चुप रह, जा यहाँ से।
बहुत हो गया, अब तो इसे जल्दी से यहाँ से भेजना पड़ेगा। ढूंढता हूँ जल्दी कोई लड़का इसके लिए।
खैर, लड़का तो मिल गया, शादी भी पक्की हो गई। लड़का अच्छा था, सरकारी नौकरी करता था, शादी भी हो गई। ससुराल में पहला कदम रखते ही सीता को उसकी सास ने पास बैठाया।
परेशान हो गई हूँ मैं। मन तो करता है घर ही छोड़कर चली जाऊँ।
घर को बस एक पोता दे दो और कुछ नहीं चाहिए तुमसे।
सुना तुमने कपिल, ये लड़की क्या कह रही है?
मैं तो आज ही आया हूँ आपसे मिलने, और आज ही दोनों में झगड़ा हो गया।
ये सुनते ही सीता का अतीत उसकी आंखों के सामने तैरने लगा। ये उस दिन के बाद बहुत चिंता होने लगी कि अगर लड़की हो गई तो। कई रातें वो सो नहीं पाई। सीता ने इस बारे में अपने पति रघु से बात की। माँ जी चाहती हैं कि लड़का हो और अगर लड़की हो गई तो?
ये नहीं हो सकता, तुम्हें लड़का ही पैदा करना होगा।
ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? लड़का या लड़की होने में मेरा कोई रोल नहीं है।
तुम्हारा ही रोल है, इस घर में लड़का ही आएगा।
अपने पति की ऐसी सोच देखकर सीता हैरान हो गई थी। उसे अकेलापन फील हो रहा था। शायद अब उसकी जिंदगी में कोई भी नहीं था जिसे वो अपना कह सके। कुछ टाइम बाद सीता प्रेग्नेंट हो गई थी। उसकी सास तो मानो हवा में उड़ रही थी। रघु भी काफी खुश था।
अब तो मेरा भी बेटा होगा।
मैं भी सोने की सीढ़ी चढ़ जाऊंगी, मुझे बस पोते का मुंह दिखा दे बहू। अगर लड़की हो गई तो? तेरे मुंह में कीड़े पड़े डायन, ये बात बोलना भी मत।
सोचना भी मत सीता, अगर लड़की हो गई तो उसकी मैं तेरे पेट में ही हत्या कर दूंगा।
ये आप लोग कैसी बातें करते हैं? आप तो इतनी पूजा पाठ करने वाले लोग हैं, भ्रूण हत्या का सोच भी कैसे सकते हैं?
तुम मुझे पाठ मत पढ़ाओ, जितना बोला है उस पर ध्यान दो। लड़का ही होना चाहिए, समझी?
लड़का हुआ तो ही तेरी जिंदगी है, वरना सोच ले तेरा क्या होगा। रघु को लड़कियां मिल जाएंगी बहुत। खैर सीता अंदर से तो टूट गई थी, लेकिन वो कुछ भी नहीं बोल रही थी। दो महीने बाद सीता का एक एग्जाम का रिजल्ट आया तो इस बारे में बात करने रघु के पास गई। शादी से पहले मैंने एक लिखित परीक्षा दी थी सरकारी नौकरी की, उसी का रिजल्ट आया है, मेरा सिलेक्शन भी हो गया है।
बहुत बहुत बधाई हो तुम्हें, ये तो बहुत अच्छी बात है। तुम काफी होशियार थी पढ़ने में।
जी हाँ, वो तो है। तो क्या अब मैं नौकरी ज्वाइन कर सकती हूँ?
अच्छा, तो तुम अब मेरी बराबरी करना चाह रही हो। ठीक है
नहीं नहीं, बराबरी नहीं,
ठीक है, मुझे सुबह, दोपहर और रात का खाना तुम अपने हाथ से बना कर दोगी, और मेरे माँ बाप को भी। और इसके साथ तुम चाहो तो शौक से करो नौकरी।
लेकिन नौकरी के साथ साथ मैं तीन वक्त का खाना कैसे बनाऊंगी?
वो सब मैं नहीं जानता, लेकिन इस शर्त को पूरा करके ही तुम नौकरी कर सकोगी। अब सोच लो।
मैं समझ गई कि मैं ये नौकरी नहीं कर सकती।
कुछ ही महीनों में तुम मेरे बेटे को जन्म देने वाली हो। अभी तुम्हारे हालात भी हैं क्या नौकरी करने वाले?
ज्वाइनिंग तो बाद में भी हो सकती है।
मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ये शर्तें पूरी हो जानी चाहिए। कर लो ज्वाइन।
तो सीता समझ गई थी कि रघु किसी भी हाल में उसे नौकरी नहीं करने देता। फिर नौ महीने पूरे हो गए थे और उस दिन सीता दर्द से चिल्ला रही थी। मतलब आखिर वो दिन आ ही गया जब कोई नया मेहमान आने वाला था। उसे हॉस्पिटल ले जाया गया। डॉक्टर साहब जल्दी से मेरा पोता ले आइए।
डॉक्टर साहब, जल्दी से मेरा पोता ले आइए बस। देखिए, इंतजार कीजिए, मुझे चेक तो करने दीजिए। हाँ हाँ, करिए करिए।
हम यही इंतज़ार कर रहे हैं मैडम।
थोड़ी देर बाद डॉक्टर सीता को चेक करके बाहर आई। कुछ परेशानी है, इसलिए ऑपरेशन करना पड़ेगा। भले जैसे मर्जी आए, बच्चा सही सलामत बाहर आ जाना चाहिए, बाकी कुछ भी हो। ऑपरेशन कर रहे हैं, थोड़ा वक्त तो लगेगा ही, आप इंतजार कीजिए।
ठीक है मैडम।
डॉक्टर जल्दी से फिर सीता के पास गई और उसकी बेटी को उठाकर सीता की गोद में दिया। मैंने तुम्हारे घर वालों से झूठ बोल दिया कि तुम्हारा ऑपरेशन कर रहे हैं, अब जो भी करना है जल्दी से करो। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर, आपकी मदद से ही मैं इस बच्ची की जान बचा पा रही हूँ, वरना ये दुष्ट लोग तो इसे मार ही देते। मैं जानती हूँ, इसलिए तो मैं तुम्हारी मदद कर रही हूँ। तभी उस कमरे के पीछे का दरवाजा खुलता है, वहां से कपिल आता है।
दीदी जल्दी चलो, मैंने दूसरे हॉस्पिटल में सारा इंतज़ाम कर दिया है। Thank you doctor.
कपिल अपनी बहन सीता और अपनी भांजी को लेकर वहां से निकल जाता है। ये सुनते हुए अलीशा के झरझर आंसू बह रहे थे और सीता के भी। तो इसलिए मुझे भागना पड़ा।
और इस तरह से मैं तुम दोनों माँ बेटी को भगाकर यहाँ ले आया था।
अच्छा मामा, मतलब मैं आपकी वजह से जिंदा हूँ।
हाँ ये भी कर सकती हो, लेकिन पूरा श्रेय तो तुम्हारी माँ को ही जाता है बेटा।
थैंक यू सो मच माँ, थैंक यू सो मच. और तुम हो कि मुझसे लड़ती रहती हो, घर से जाने की बात करती हो। मुझे माफ कर दीजिए माँ, मुझे नहीं पता था कि नाना नानी ऐसे थे और पापा और दादी भी। अगर तुम्हारे मामा ने साथ न दिया होता तो उस दिन मेरा हॉस्पिटल से निकलना बहुत मुश्किल हो जाता।
मैं कैसे ना साथ देता, मैंने दीदी को बहुत तकलीफ़ में देखा हुआ था और मेरे अलावा उनका साथ देने वाला कोई भी नहीं था।
थैंक यू आप दोनों का। अब मैं कभी कोई गलत बात नहीं करूंगी, ना ही आपको छोड़कर जाने की बात कहूंगी। तो अलीशा अपनी माँ को गले लगाकर माफी मांगती है। Thanks for watching.